A very good evening to all of you. स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लोग Quick Revision सीरीज को आगे बढ़ाते हुए जो हम लोगों ने Physics का सीरीज स्टार्ट किया है, उस सीरीज में आज आगे बढ़ते हुए आज हम लोग देखेंगे पदार्थों के समान गुण यानी General Properties of Matter से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि प्रीवियस ईयर के डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। तो आइए अब शुरू करते हैं। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि वर्षा की बूंदें गोलाकार होती है क्योंकि, तो वर्षा की जो बूंदें होती हैं वो गोलाकार होती हैं क्योंकि जल में पृष्ठ तनाव होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, पृष्ठ तनाव के कारण। नेक्स्ट हमारा कि वायु दाब मापी की रीडिंग में अचानक गिरावट इस बात का संकेत है कि मौसम, तो अगर अचानक गिरावट आता है वायु दाब मापी में तो उसका मतलब है कि जो मौसम है वो तूफानी होगा। नेक्स्ट हमारा कि नीचे दिए गए चार छिद्रों वाले एक फव्वारे के चित्र पर ध्यान दीजिए। फव्वारे के कौन से क्षेत्र से पानी अधिकतम दूरी तक फेंका जाएगा? तो अधिकतम दूरी से फेंका जाएगा एक से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किस एक के लिए केशिक तत्व एकमात्र कारण नहीं है। यहाँ क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, कह रहा है केशिक तत्व एकमात्र कारण नहीं है, तो स्याही का सोखना इसका तो एकमात्र कारण केशिक तत्व ही है। भूमिगत जल का ऊपर चढ़ना इसका भी एकमात्र कारण केशिक तत्व ही है। सूती कपड़ों पर जाल जल की बूंद का फैलना ये भी है। पौधे की जड़ों से जल का इसके पर्ण समूह की ओर बढ़ना ये नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा कि बत्ती वाले स्टोव में किरोसिन के बत्ती के ऊपर चढ़ने का कारण क्या है? तो बत्ती वाले स्टोव में किरोसिन के ऊपर बत्ती चढ़ने का जो कारण है वो है पृष्ठ तनाव। नेक्स्ट है हमारा कि एक ही पदार्थ से बने चार तार जिसकी बीमाएं नीचे दी गई हैं अलग अलग बार एक ही भार से खींचे जाते हैं, तो इसमें से अधिकतम दैर्ध्य वृद्धि होगी। तो अधिकतम दैर्ध्य वृद्धि किसकी होगी? जब आप मल्टीप्लाइड करके देखेंगे तो जो सबसे अधिकतम होगा वो होगा तीन मीटर लंबाई और 1.5 mm व्यास वाले तार का। नेक्स्ट हमारा कि गिरती हुई बूंदे, गिरती हुई वर्षा की बूंदे की गोलीय आकृति का कारण क्या है? तो यह है पृष्ठ तनाव। नेक्स्ट हमारा कि जब कोई जहाज नदी से सागर में घुसता है तो क्या होता है? तो जब कोई जहाज नदी से सागर में घुसता है तो वो थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा कि कथन और कारण दिया हुआ है, लोहा एक गोला पारद पर तैरता है किंतु पानी में डूब जाता है, ये बिल्कुल सही है। लोहे का अपेक्षित घनत्व पारद के अपेक्षित घनत्व से अधिक होता है, ये गलत है क्योंकि लोहे का जो अपेक्षित घनत्व होगा वो पारद के अपेक्षित घनत्व से अधिक नहीं होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ए सही है परंतु आर गलत है। नेक्स्ट है हमारा कि यदि साबुन के दो भिन्न भिन्न व्यास के बुलबुले को एक नली द्वारा एक दूसरे के संपर्क में लाया जाता है तो क्या घटित होता है? तो जब भिन्न भिन्न व्यास वाले बुलबुले को एक नली के द्वारा एक दूसरे के संपर्क में लाया जाता है तो जो छोटा बुलबुला होता है वो और छोटा होता चला जाता है और बड़ा बुलबुला जो है वो और बड़ा होता चला जाता है। नेक्स्ट है हमारा कि द्रव बूंद की संकुचित होकर न्यूनतम क्षेत्र घेरने की प्रवृत्ति का कारण क्या होता है? तो इसका कारण है कारण है सरफेस टेंशन, पृष्ठ तनाव। नेक्स्ट है हमारा कि लोहे की कील पारे पर तैरती है जबकि वह पानी में डूब जाती है, इसका रीजन क्या है? इसका रीजन यही है कि लोहे का जो घनत्व है वो पानी से अधिक है लेकिन पारे से कम है। नेक्स्ट है हमारा कि पानी के एक ग्लास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पे क्या प्रभाव पड़ेगा? तो पानी का जो स्तर है वो बर्फ पिघलने के बाद भी उतना ही रहेगा। तो इस क्वेश्चन का सही answer option number C. Next है हमारा कि समुद्र में नदी की अपेक्षा तैरना आसान होता है क्योंकि, तो समुद्र में नदी की अपेक्षा तैरना इसलिए आसान होता है क्योंकि समुद्री जल जो होता है वो नमकीन होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा कि जब कोई जहाज नदी से निकलकर सागर में प्रवेश करता है तो वह कुछ ऊपर उठ जाता है, बिल्कुल सही बात है। सागर के जल का घनत्व नदी के जल के घनत्व से अधिक होता है, तो ये भी बिल्कुल सही है और यही इसका सही स्पष्टीकरण भी है कि जब कोई जहाज जो है वो नदी से निकलकर सागर में प्रवेश करता है तो वह कुछ ऊपर उठ जाता है क्योंकि सागर के जल का जो घनत्व है वो नदी के जल के घनत्व से अधिक होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ए और आर दोनों सत्य हैं और आर जो है वो ए की सही व्याख्या भी है। नेक्स्ट है हमारा कि पानी के चार डिग्री सेल्सियस पर शरीर तैरता है, यदि तापमान हंड्रेड डिग्री सेल्सियस हो जाए तो क्या होगा? तो तापमान अगर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस हो जाएगा तो शरीर जो है वो डूब जाएगा। नेक्स्ट है हमारा कि पानी का अपेक्षित घनत्व सर्वाधिक निम्नलिखित ताप पर होता है, तो पानी का अपेक्षित घनत्व जो सर्वाधिक होता है वो चार डिग्री सेल्सियस पे होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा कि हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है, क्यों? क्योंकि वायु दाब में कमी हो जाती है और इसी के कारण पेन से स्याही निकलने लगती है। आगे है हमारा कि एक केस नली में जल की अपेक्षा एक तरल अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है, तो इसका कारण क्या है? इसका कारण यही है कि तरल का पृष्ठ तनाव जो है वो जल की अपेक्षा ज़्यादा होता है। आगे है कि जब कोई झील की तली से उठकर वायु बुलबुला ऊपरी सतह तक आएगा तो उसका आकार क्या होगा? तो उसका आकार जो है वो बढ़ जाएगा। नेक्स्ट है हमारा कि समुद्र में प्लवन करते हुए आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर होता है, तो कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर होता है? एक बटा नौ भाग समुद्र की सतह से ऊपर होता है। आगे है हमारा कि साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब, तो साबुन के बुलबुले का जो अंदर का दाब होता है वो वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। नेक्स्ट है हमारा कि जल की सतह पर तेल फैल जाता है क्योंकि, तो जल की सतह पर तेल फैल जाता है, इसका रीजन यही है कि तेल का जो पृष्ठ तनाव है वो जल की अपेक्षा कम होता है। नेक्स्ट है हमारा कि जब कुएं से पानी की बाल्टी को ऊपर खींचते हैं तो हमें महसूस होता है कि बाल्टी, तो हमें महसूस यही होता है कि जो बाल्टी है वो पानी की सतह से ऊपर भारी हो गई है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा कि बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण उसका कम क्या है, तो वायु को वायु बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण उसका कम घनत्व है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट हमारा कि ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक के कार्य करने का सिद्धांत है, तो ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक का कार्य करने का सिद्धांत है पास्कल का नियम। नेक्स्ट हमारा कि बर्फ जमी झील के अंदर मछलियां जीवित रह जाती हैं क्योंकि क्योंकि जो झील की तली जो पर जल नहीं जम पाता है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारा कि कोई कण एक समान गति पर कैसा होना चाहिए, तो कोई कण जो एक समान गति पर होना चाहिए कि उसका जो वेग है वो एक समान हो सकता है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारा कि जब शुद्ध जल को डिटर्जेंट में जाला डाला जाता है तो उसका पृष्ठ तनाव, तो जब शुद्ध जल को डिटर्जेंट में अगर डालते हैं तो उसका पृष्ठ तनाव जो होता है वो घट जाता है। नेक्स्ट है हमारा कि पानी के बूंदे का तैलीय पृष्ठ पर न चिपकने का कारण क्या है, तो उसमें आसंजक बल का अभाव जो है वो उस पर न चिपकने का कारण बन जाता है। आगे है कि हमारा कि यदि हम किसी पात्र के तल पर द्रव के दाब की गणना करना चाहें तो उसे निर्धारित करने के लिए कौन सी मात्रा अपेक्षित नहीं है, तो उसे निर्धारित करने के लिए पात्र के तल के पृष्ठ का क्षेत्रफल जो है वो अपेक्षित नहीं है। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा द्रव सर्वाधिक धनी या विस्कासी होता है, तो अगर हम लोग बात करते हैं तो तेल जो होता है वो सर्वाधिक धनी या विस्कासी होता है। नेक्स्ट है हमारा कि वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित होगा, तो वस्तु की मात्रा बदलने पर जो घनत्व होगा वो अपरिवर्तित रहेगा। नेक्स्ट हमारा कि हाइड्रोजन से भरा रबर का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है क्योंकि, तो ऊपर जाने पर क्या होता है, वायुदाब घट जाता है। नेक्स्ट हमारा कि एक बंद पात्र को आरंभ में खाली किया जाता है और तब उसमें एक समान दर पर बाष्प भरी जाती है, तो पात्र में दबाव क्या होगा, तो पात्र का जो दबाव है वो पहले बढ़ जाएगा और फिर जाकर स्थिर हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C. Next question है हमारा कि आर्किमिडीज का नियम निम्नलिखित से संबंधित है, तो आर्किमिडीज के नियम की अगर बात करते हैं तो आर्किमिडीज का जो नियम है वो प्लावन के नियम से संबंधित है। नेक्स्ट हमारा कि फाउंटेन पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो फाउंटेन पेन जो है वो केशिका क्रिया के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट हमारा कि एक तांबे की छड़ है और दूसरी इस्पात की, दोनों को पानी में डालने पर एक जैसा उत्पेच होता है, तो इस प्रकार दोनों का क्या होगा, तो जब दोनों को पानी में डालेंगे और उसका जो उत्पेच होगा वो एक समान होगा तो उसका जो भार होगा वो भी समान होगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट हमारा कि फुहेरा निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो फुहेरा जो है, फुहारा जो है वो बर्नौली सिद्धांत पे कार्य करता है। नेक्स्ट हमारा कि पृष्ठ तनाव किसके कारण पैदा होता है, तो पृष्ठ तनाव जो है वो अणुओं के बीच सहसंजक बल के कारण पैदा होता है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट हमारा कि किसी पाइपलाइन के केंद्र पर स्थित किसी कण का वेग होगा, तो किसी पाइपलाइन के केंद्र पर स्थित अगर हम लोग कण का वेग पूछेंगे तो वो उसका अधिकतम वेग होगा। नेक्स्ट है हमारा कि दृढ़ता गुणांक का मात्रक क्या है, तो दृढ़ता गुणांक का मात्रक है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर।
आगे है कि किसी गैस का आयतन स्थिर ताप पर 20 प्रतिशत कम करने पर उसका दाब कितने प्रतिशत बढ़ाना होगा? तो उसका दाब जो है वो एक बटा चार यानी 25 प्रतिशत बढ़ाना होगा। नेक्स्ट है हमारा कि शीतकाल में जब झील की ऊपरी सतह का पानी बर्फ में बदल जाता है फिर भी जलीय जंतु जो है वो जीवित रहते हैं, क्योंकि क्योंकि पानी का घनत्व जो है वो चार डिग्री सेल्सियस पर सबसे अधिक होता है, जिससे बर्फ की ऊपरी सतह के नीचे जो है वो पानी रहता है। नेक्स्ट है हमारा कि एक लकड़ी के टुकड़े को पानी के नीचे पकड़कर रखने पर उस पर कितना उत्प्लावन बल होगा? तो अगर हम एक लकड़ी के टुकड़े को पानी के नीचे पकड़ कर रखते हैं तो उस पर जो उत्प्लावन बल होगा वो लकड़ी के भार के बराबर होगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा कि हीलियम परमाणु हाइड्रोजन अणु से दो गुना भारी है, तो दो सौ अंठानवे केल्विन पर हीलियम परमाणु की औसत गतिज ऊर्जा क्या होगी? तो वही होगी जितनी हाइड्रोजन अणु की होगी, तो हाइड्रोजन अणु की जितनी ही होगी। नेक्स्ट है हमारा कि एक रबड़ की गेंद को दो मीटर ऊंचाई से गिराया जाता है, यदि प्रतिक्षिप्त होने के बाद कोई भी ऊर्जा और वेग का नुकसान नहीं हो तो उससे कितनी ऊंचाई तक वह ऊपर उठेगा? तो अगर किसी का नुकसान नहीं होगा तो दो ही मीटर तक वो ऊपर उठेगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारा कि रेल की पटरियों के नीचे लकड़ी के पट्टे लगाए जाते हैं, क्यों? क्योंकि गाड़ी द्वारा जो उत्पन्न दबाव है उसको कम करने के लिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, गाड़ी द्वारा उत्पन्न दबाव को कम करने के लिए। नेक्स्ट है हमारा कि लाइफ जैकेट का सिद्धांत क्या है? तो लाइफ जैकेट का सिद्धांत यह है कि वह उस व्यक्ति को उतारते रखने के लिए जिसके आयतन, उसके आयतन में क्या कर देता है, वृद्धि कर देता है। नेक्स्ट हमारा कि कोई भी नाव नहीं डूबेगी जब तक यदि वह पानी हटाते रहेगी। तो कोई भी नाव है वो अगर अपने भार के बराबर अगर पानी को हटाते रहती है तो वो कभी नहीं डूबेगी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, भार के बराबर। नेक्स्ट है हमारा कि समुद्री पानी में जहाज नदी के पानी की अपेक्षा आसानी से तैरता है, क्यों? तो समुद्री पानी में जो जहाज है वो नदी के अपेक्षा आसानी से तैरता है क्योंकि समुद्र के पानी का जो घनत्व होता है वो अधिक होता है। नेक्स्ट हमारा कि बर्फ पानी में तैरता है क्योंकि क्योंकि बर्फ का जो घनत्व है वो पानी के घनत्व से कम होता है। नेक्स्ट है कि बर्फ के दो टुकड़े को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं क्योंकि क्योंकि दाब अधिक होने से बर्फ का जो गलनांक है वो घट जाता है। नेक्स्ट है हमारा कि स्थिर पानी में मिट्टी का तेल डालने पर मच्छर कम हो जाते हैं क्योंकि क्योंकि अगर आप मिट्टी का तेल पानी में डाल देते हैं तो लार्वा को सांस लेने में बाधा हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारा कि यदि किसी साधारण कांच की नली और एक कांच केशिका नली दोनों को पानी के बीकर में डाला जाए तो पानी निम्नलिखित में से किस में उठेगा? तो पानी जो है वो केवल कांच केशिका नली में उठेगा। नेक्स्ट है हमारा कि 1.2 विशिष्ट घनत्व के द्रव में एक धातु को उसके टुकड़े का भार क्या होगा जिसका भार हवा में 80 ग्राम और पानी में 70 ग्राम है। इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा 62 ग्राम।
नेक्स्ट है हमारा कि किसी कमरे के एक कोने में सेंट की खुली शीशी रख देने पर उसकी खुशबू कमरे के सभी भागों में फैल जाती है, ऐसा किस कारण से होता है? तो ऐसा जो है वो विसरण के कारण होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक राशि है जो मात्रा में वृद्धि के बाद भी अप्रभावित रहती है? तो मात्रा में वृद्धि के बाद भी अप्रभावित रहने वाली जो भौतिक राशि है वो है घनत्व। नेक्स्ट है हमारा कि किसी विशाल झरने की तली में पानी का तापक्रम उसके सबसे ऊपरी भाग की तुलना में अधिक होता है, क्योंकि क्योंकि तली के पानी में अधिक स्थितिज ऊर्जा होती है। नेक्स्ट है हमारा कि निम्न में से कौन वैज्ञानिक जो है वो पानी की टब में नहाते समय अचानक यूरेका यूरेका चिल्लाते हुए बाहर निकल आए थे? तो वो वैज्ञानिक हैं आर्किमिडीज। नेक्स्ट है हमारा कि उत्प्लावी बल निर्भर करता है, तो उत्प्लावी बल जो होता है वो विस्थापित तरल के भार पर निर्भर करता है। नेक्स्ट है हमारा कि चंद्रमा से यदि किसी पिंड को पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होगा? तो उसका जो द्रव्यमान रहेगा वो अपरिवर्तित रहेगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारा कि एक साफ शीशे के प्लेट पर पानी की बूंदें गिरने से वह फैल जाता है, जबकि पारे की एक बूंद जो होती है वो गोलाकार बनी रहती है, क्योंकि तो इसमें होता क्या है कि जो पारे का ससंजन यानी कोहेसन बॉन्ड फोर्स जो होता है उसके शीशे के साथ आसंजन एडहेसन से अधिक होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारा कि जब जब बर्फ पिघलती है तो इसका तो जब बर्फ पिघलती है तो उसका जो आयतन होता है वो घटता है। नेक्स्ट है हमारा एक पिंड किसी द्रव में तैर रहा है, पिंड और द्रव का घनत्व बराबर है, अगर पिंड को नीचे की ओर दबाकर छोड़ दिया जाए तो क्या होगा? तो वह दोलन करने लगेगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पिघलने पर ठोस जो है वो समानता फैलता है, बिल्कुल सही है। पिघलने पर बर्फ जो है वो सिकुड़ती है, ये भी सही है। बर्फ का जो घनत्व है वो पानी के घनत्व से कम होता है, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक दो और तीन, तीनों सही है। नेक्स्ट हमारा कि पानी से निकलने पर सेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है सरफेस टेंशन यानी पृष्ठ तनाव। नेक्स्ट हमारा वैसलीन लेपित सुई क्षैतिज स्थिति में जल पृष्ठ पर धीरे धीरे से डुबोई जाती है, वह तैरती हुई प्रतीत होती है, यह किस घटना का उदाहरण है? तो यह जो है वो पृष्ठीय तनाव का उदाहरण है। नेक्स्ट हमारा कि वायु में प्रचकी यानी स्पिनिंग स्पिनिंग क्रिकेट बॉल के दोलन की व्याख्या की जा सकती है, तो ये बर्नौली के प्रमेय के आधार पर किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा कि अगर किसी झील के तल से ऊपर आते बुलबुले के आयतन में वृद्धि होती है तो उस बुलबुले पर लगने वाला दाब जो होगा वो क्या होता है? तो उस बुलबुले पर लगने वाला जो दाब होता है वो कम होगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.